Hello and welcome friends, आज की ये वीडियो Tally Prime को लेकर के है और Tally Prime के इस वीडियो में एक खास किस्म की चीज है। अब क्या है उसको देखेंगे। देखिए, कभी कभी क्या होता है कि हमारा कोई बड़ा बिजनेस है या छोटा भी बिजनेस है, तो ऐसे में हम जब सप्लायर से माल मंगाते हैं तो वो माल काफी टाइम तक हम सेल नहीं कर पाते हैं और हमारी गलती के कारण, ध्यान दीजिएगा मेरी बातों को, हमारी गलती के कारण उसमें कोई डैमेज आ जाता है। सपोज कीजिए कि हमारा टाइल्स का बिजनेस है या सपोज कीजिए कि हम हार्डवेयर जैसे नल वगैरह का काम करते हैं तो उसमें कुछ डैमेज आ गया, शावर है या कुछ ऐसी चीजें हैं जिसमें कुछ डैमेज आ गया, ठीक है, और वो काफी टाइम तक एक साल हो गया हमने वापस करा नहीं, हमारे चलते वो खराब हुआ है, तो फिर उसकी गारंटी कौन लेगा? भाई सप्लायर तो तत्काल में खराब निकलता है तो उसकी गारंटी लेता है, तो आप उसको वापस कर देते हैं तो उसकी एंट्री डेबिट नोट में पास कर देते हैं। लेकिन यहाँ तो सप्लायर की बात ही नहीं है, यहाँ तो एक साल तक माल आप रखे रह गए, अब उसे तो आप वापस कर नहीं सकते जब डैमेज हो जाएगा तो। तो ऐसी स्थिति में क्या होगा, कैसे इसकी एंट्री करेंगे, आज के इस वीडियो में यही देखने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए आइए स्टार्ट किया जाए, ठीक है। शावर सपोज कीजिए हमारे पास है, आप देख सकते हैं यहाँ पर एंट्री भी करी है मैंने, यहाँ पर दो बार डी प्रेस करते हैं, अभी तो नजर नहीं आ रहा है, डेट चेंज करेंगे तो ये नजर भी आएगा, अल्ट एफ टू करके, और यहाँ एक चार दो हज़ार चौबीस से लेकर इकतीस तीन दो हज़ार चौबीस करेंगे तो ये आपको दिखाई भी पड़ेगा। तो एक चार दो हज़ार चौबीस हो गया और इकतीस तीन दो हज़ार पच्चीस कर देंगे तो ये यहाँ पर हो गया। और अब एंटर कर दीजिए और एंटर करके देखिए यहाँ पर एक एंट्री आ, हुई होगी शायद शावर वाली, तो ये देखिए ये वो एंट्री है यहाँ पे, तो ये पेमेंट की एंट्री है, आ, लेकिन अब परचेज की भी एंट्री पड़ी होगी इसमें, देखना होगा कहाँ है वो एंट्री। ये सप्लायर फोर ये रहा, तो ये देख सकते हैं ये शावर परचेज किया गया था, ठीक है, और किस डेट पे परचेज किया गया था, एक सितंबर दो हज़ार चौबीस। अब इसके बाद जो हमें पता चला तो ये डेट काफी टाइम हो गया है, अब इनको रिटर्न तो हम कर नहीं सकते, तो ऐसी स्थिति में क्या करेंगे, इसकी एंट्री कैसे करेंगे। ये हमारा गुड्स डैमेज हो गया, ठीक है, तो इसकी एंट्री कैसे करेंगे, तो we button press करेंगे, डैमेज हो गया तो रिटर्न तो जाएगा नहीं, तो कैसे इसकी एंट्री करेंगे, तो जर्नल वाउचर में, कहाँ जाएंगे, जर्नल वाउचर में, तो जर्नल वाउचर में गए। अब आपको यहाँ अब रिटर्न क्यों नहीं जाएगा, रिटर्न इसलिए नहीं जाएगा क्योंकि हमारा जो प्रोडक्ट था वो हमें बहुत समय पहले प्राप्त हुआ था और प्राप्त होते समय उसमें कोई डैमेज नहीं था। हमारे पास आने के बाद छह महीने, पांच महीने, छह महीने बाद अगर डैमेज हुआ तो, तो हमारी गलती से हुआ ना, that's why ये डैमेज हुआ, तो इस कारण से उसे जो है रिटर्न तो किया नहीं जा सकता, तो उसी की एंट्री देखेंगे, ठीक है ना। चलिए चलते हैं जर्नल वाउचर में। ये एंट्री कहां पे होगी, कौन से वाउचर में होगी, याद रखिएगा जर्नल वाउचर में। ऐसी एंट्रीज जर्नल वाउचर में होती हैं। तो we button press करके हमें कहां चलना है, जर्नल वाउचर में, ठीक है। यहां पे नजर आएगा ऊपर डेबिट, ठीक है। तो जो भी डैमेज गुड्स है उसका एक आप लेजर क्रिएट कर सकते हैं, अल्ट सी करके यहाँ पे लिखिएगा damage, D A double M A G E, damage हो जाएगा, गुड्स कर देते हैं, गुड्स, ठीक है, और एंटर करेंगे। इसका ग्रुप होगा, क्या ग्रुप होगा डैमेज गुड्स का, डायरेक्ट एक्सपेंस कर दीजिए, डायरेक्ट एक्सपेंस कर सकते हैं। तो ये डायरेक्ट एक्सपेंस कर दिया। यहाँ पे आएंगे, एंटर करेंगे, एंटर करेंगे, एंटर करेंगे और एंटर करके और एंटर करके इसे एक्सेप्ट कराएंगे। ये ध्यान रखिएगा कि ये एंटर करके एक्सेप्ट करा लीजिए इसको। अब कितने का गुड्स जो है डैमेज हुआ है देखना पड़ेगा। जैसे मान लीजिए कि हम यहाँ पे सपोज कीजिए दे देते हैं सात सौ का, ठीक है, तो यहाँ सात सौ रुपये डाल दिया। यहाँ पे क्रेडिट आ रहा है। अब यहाँ पर समस्या ये होती है कि यहाँ पर क्या डाला जाए, ठीक है। तो जैसे ही यहाँ क्रेडिट आएगा, अब यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर जैसे ही नीचे आते हैं तो यहाँ पे परचेज अकाउंट का लेजर लगा दीजिए। तो देखिए यहाँ परचेज अकाउंट का लेजर आ रहा है, यहाँ पे आइए परचेज अकाउंट का लेजर लगाइए। अब पूछ रहा है नेम ऑफ आइटम, तो नेम ऑफ आइटम आपको याद है ना, शावर था, तो यहाँ पे आपको शावर देखने को मिल जाएगा। तो दो शावर हम वापस कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, दो शावर वापस कर रहे हैं, तो क्वांटिटी में दो डाल दीजिए, रेट अपने आप आ गया, सात सौ रुपये आ गया ना, तो यहाँ पर ही आ गया। अब एंटर करिए, एंटर करिए, एंटर करिए और यहाँ पर आप नरेशन बाकायदा डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है नरेशन डालने में, ठीक है। तो यहाँ पे लिख दीजिए the goods damage goods entry डाल दीजिए, ऐसे करके डाल दीजिए, गुड्स मत डालिए। यहाँ पे लिख दीजिए damage, D A double M A G E damage goods, G double O D S goods entry, ठीक है। ये करके आप एंटर कर दीजिए, डैमेज गुड्स होगा। यहाँ पे देखिए ये गलती हो रही है थोड़ी सी, यहाँ पे D A double M A G E damage, G double O D S goods, ठीक है। एंट्री कर देते हैं, एंट्री ये हो गया, एंटर कर दीजिए और इसे एक्सेप्ट करा लीजिए, ठीक है। तो यहाँ एंटर एंटर करके इसे एक्सेप्ट करा लीजिए। तो ये डैमेज गुड्स की एंट्री है, और जैसे ही आप डैमेज गुड्स की एंट्री करेंगे ना तो आपका क्लोजिंग जो बैलेंस है, ठीक है, और स्टॉक जो है वो सारा कुछ आपको घटता हुआ नजर आएगा, ठीक है ना। यहाँ पे देखिए, यहाँ पर अगर स्टॉक समरी में अगर आप आते हैं तो यहाँ पे शावर तीन हो गया। देखिए यहाँ पर पहले ही हमने करी थी, उसमें जो है कुल मिला के पांच जो है शावर थे। तो अगर मान लीजिए कि दो, तो उसमें दो रिटर्न किए, रिटर्न नहीं बल्कि हम ये कहेंगे कि डैमेज हो गए, रिटर्न तो करना ही नहीं है, ठीक है, रिटर्न नहीं करना है, डैमेज हो गए। तो डैमेज हुए थे तो दो निकल गए, तो कितना बचा, मतलब दो तो डैमेज हो गया, तीन ही बचा ना, तो तीन बचे होंगे, ठीक है। तो यही चीज है, ठीक है ना, ठीक है। अगर मैं वो एंट्री डिलीट कर देता हूं जो मैंने अभी करी है, देखिए ये एंट्री हमने करी है, अगर मैं इसे डिलीट कर देता हूं, अल्ट डी करके एंटर कर देता हूं, तो आप देखेंगे कि यहाँ पर जो स्टॉक समरी की रिपोर्ट है वो क्या बताएगी। तो यहाँ पर आएंगे तो यहाँ पे देखिए ये शावर पांच बता रहा है, ठीक है, दो हमने रिटर्न कर दिया था, देखिए ये पांच बता रहा है कि नहीं बता रहा है। लेकिन अगर वो एंट्री हमने करी, फिर से वो एंट्री करके दिखाता हूं जो एंट्री अभी करी थी हमने, ठीक है। तो यहाँ पर क्या था, ऊपर क्या लगाया था हमने, सप्लायर का जो नाम था वो आया था, तो यहाँ पे सप्लायर फोर था शायद, ठीक है, यही था ना।
तो यहाँ पर हमें क्या करना है, डैमेज गुड्स देना है। तो अल्ट सी करके बना लीजिए damage, D A double M A G E damage goods, ठीक है, और यहाँ पे एंटर करिए। फिर वही चीज, अब यहाँ पे ये नेम ऑलरेडी एग्जिस्ट बता रहा है तो ये पहले से मौजूद है, लेजर तो पहले से बनाई है, तो यहाँ पे डैमेज गुड्स कर देते हैं, ये लगा देते हैं। और यहाँ पर फिर वही कि इस बार हम साढ़े तीन सौ ही मान लीजिए रिटर्न करें, यानी एक की बात कर रहे हैं, साढ़े तीन सौ करेंगे, तीन सौ पचास रुपये, तो ये तीन सौ पचास कर दिया। यहाँ परचेज अकाउंट आएगा, जैसे ही आएगा तो पूछेगा आइटम नेम, तो शावर ही था हमारा, शावर रिटर्न कर रहे हैं, ठीक है। कितना रिटर्न कर रहे हैं, वन रिटर्न कर रहे हैं, क्वांटिटी यहाँ पे डाल दी हमने। तो एक रिटर्न किया तो कितना हो गया, पहले कितना दिखा रहा था याद है ना, अब इसको चेक करेंगे, हम एंटर करते हैं, नरेशन बाद में डालेंगे। यहाँ पे बाहर आते हैं और यहाँ पे आते हैं, कहाँ आएंगे, सीधा गेटवे ऑफ टैली, टैली के मेन मेन्यू पर, और यहाँ पर आकर के क्या प्रेस करना है आपको, डी प्रेस करना है, सॉरी एस प्रेस करना है स्टॉक देखने के लिए। तो देखिए अभी ये पांच दिखा रहा था शावर, अब कितना हो गया, चार हो गया। यानी एडजस्टमेंट एंट्री अगर आपको इस तरह की करनी है तो आप आसानी के साथ कर सकते हैं। एक बार फिर इसको देखते हैं, देखिए यहाँ पे डेबिट आ रहा है, ये एंट्री कौन से वाउचर में होगी, याद रखिएगा जर्नल वाउचर में ही होगी, ठीक है। कभी भी इस तरह की एंट्रीज एडजस्टमेंट वाली कौन से वाउचर में होती हैं, जनरल वाउचर में। तो यहाँ जनरल वाउचर में आपको जाना है और यहाँ पर लगा दीजिए डैमेज गुड्स, ठीक है। अब वो जो भी गुड्स डैमेज हुआ हो, कोई जरूरी नहीं कि यही डैमेज हुआ हो, हालांकि ये पुरानी कंपनी है तो हम और किसी गुड्स को ले भी नहीं सकते, ठीक है। पुरानी कंपनी में ये एंट्री करके दिखा रहा हूं। तो यहाँ डैमेज गुड्स पे जाएंगे, ये आ गया डैमेज गुड्स। ये एक प्रकार की एडजस्टमेंट एंट्री है, रिटर्निंग की एंट्री नहीं है, ये ध्यान रखिएगा। मान लीजिए कि सात सौ का जो है गुड्स हम फिर रिटर्न कर रहे हैं, सात सौ यानी दो प्रोडक्ट आएगा जो भी होगा शावर, ठीक है। और यहाँ परचेज अकाउंट में अपने आप सात सौ रुपए आ जाएगा और यहाँ पे नेम ऑफ आइटम पूछेगा तो शावर ही ले लेते हैं, चार है दो और रिटर्न करवा देते हैं, तो ये दो रिटर्न होगा, बाकी कीमतें अपने आप आ जाएंगी, ठीक है। एंड ऑफ लिस्ट कर दीजिएगा, एंटर करिएगा और एंटर करके यहाँ पे आप नरेशन बकायदा चाहे तो डाल सकते हैं, लेकिन अभी स्किप करता हूं, सारी बात उम्मीद करता हूं कि समझ में आई होगी, ठीक है। एंटर करिए और एक्सेप्ट कराइए। अब चलते हैं बाहर आते हैं यहाँ से एस्केप बटन प्रेस करके और स्टॉक समरी में जाने के लिए शावर क्या दिखाई दे रहा है, क्वांटिटी क्या दिखाई दे रही है आपको, दो दिखाई दे रहा है, दिखाई दे रहा है ना। यानी रिटर्न रिटर्निंग की हमने एंट्री तो करी ही नहीं, तो हमने क्या किया, डैमेज गुड्स की एडजस्टमेंट एंट्री कर दी, ठीक है ना। उम्मीद करता हूं कि बात समझ में आई होगी।